नमस्कार, जोहार। Chhattisgarh News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं, कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
कैबिनेट में बड़ा फैसला, कर्मचारियों और किसानों के लिए खुशखबरी, बनाया जाएगा नया विभाग। छत्तीसगढ़ में सी एम Vishnu Deo Sai के द्वारा कैबिनेट की बैठक बुलाई गई, जिसमें प्रदेश के कर्मचारियों और किसानों के लिए बड़े फैसले लिए गए। साथ ही सरकार ने प्रदेश में एक जांच एजेंसी और एक नए विभाग की स्थापना पर मुहर लगाई है। कृषक उन्नति योजना प्रदेश में लागू की जाएगी, जिसमें उन्नीस हजार दो सौ सत्तावन रुपए सहायता राशि किसानों को मिलेगी। साथ ही जयप्रकाश नारायण सम्मान निधि लोकतंत्र सेनानियों को दिए जाएंगे। ये पैसा इसी माह से दिया जाएगा। छत्तीसगढ़ के संविदा कर्मियों को मिलेगा तीस दिन का अवकाश, साय सरकार में एन आई ए की तर्ज पर एस आई ए का गठन। प्रदेश सरकार ने संविदा पर काम कर रहे कर्मचारियों को अब अठारह दिन के आकस्मिक अवकाश के स्थान पर तीस दिन के आकस्मिक अवकाश की घोषणा कर दी है। इसके साथ ही प्रदेश के किसानों के लिए राज्य सरकार कृषक उन्नति योजना शुरू करने जा रही है। राज्य में आतंकवाद, नक्सलवाद, वामपंथी उग्रवाद जैसे मामलों की जांच और कठोर कार्रवाई के लिए प्रदेश में अब एन आई ए की तर्ज पर एस आई ए के गठन करने का निर्णय लिया गया है। इसके साथ ही प्रदेश में राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस को लागू करने का फैसला किया गया है। यू पी के सी एम योगी को बम से उड़ाने की धमकी देने वाला छत्तीसगढ़ से गिरफ्तार। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बम से उड़ाने की धमकी देने वाले आरोपी को छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर से गिरफ्तार किया गया है। आरोपी ने सुरक्षा मुख्यालय में फोन कर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बम से उड़ाने की धमकी दी थी। उसके बाद पुलिस ने कॉल लोकेशन ट्रेस करते हुए आरोपी को रायपुर के टिकरापारा थाना क्षेत्र से गिरफ्तार किया है। पी एम उज्ज्वला योजना से छत्तीसगढ़ की महिलाओं के जीवन में आया बड़ा बदलाव। केंद्रीय योजना प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना से घरेलू महिलाओं के जीवन में बड़ा बदलाव आया है। प्रदेश में अब तक छत्तीस लाख पिछहत्तर हजार दो सौ साठ महिलाओं के चेहरे खिले हैं और रसोई के काले धुएं से छुटकारा मिला है। महिलाएं अब चूल्हा नहीं फूंकती हैं। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत महिलाओं को मुफ्त रसोई गैस सिलेंडर और गैस चूल्हा वितरित किया गया है। वर्तमान में प्रदेश में योजना के तहत महिलाओं को महज नौ सौ छिहत्तर रुपये में रसोई गैस का सिलेंडर उपलब्ध कराया जाता है। छत्तीसगढ़ में होगा एस आई ए का गठन, एन आई ए की तर्ज पर करेगा कार्य। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री Vishnu Deo Sai की अध्यक्षता में महानदी भवन मंत्रालय में कैबिनेट की बैठक आयोजित की गई। इसमें कई खास फैसले लिए गए। प्रकरणों में त्वरित एवं प्रभावी अनुसंधान एवं अभियोजन के लिए एस आई ए के गठन का निर्णय लिया गया। ये एजेंसी एन आई ए के साथ समन्वय के लिए छत्तीसगढ़ के नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करेगी।
छत्तीसगढ़ के पूर्व मंत्रियों को लोकसभा चुनाव में उतारने की तैयारी में कांग्रेस, एक सौ पचास निलंबित नेता होंगे बहाल। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने छत्तीसगढ़ के कद्दावर नेताओं को चुनावी मैदान में उतारने की रणनीति पर काम शुरू कर दिया है। पूर्व मुख्यमंत्री bhupesh baghel, पूर्व मंत्रियों में टी एस सिंहदेव, अमरजीत भगत, रविंद्र चौबे, ताम्रध्वज साहू, डॉक्टर शिव डहरिया को लोकसभा के चुनावी मैदान में उतारने की सुगबुगाहट तेज है। इसके साथ ही पार्टी ने विधानसभा चुनाव में मिली हार से सबक लेते हुए गुटबाजी और अंतर्कलह खत्म करने के साथ ही एक सौ पचास निलंबित नेताओं को बहाल करने की तैयारी की है। छत्तीसगढ़ सरकार शराबियों के लिए करने जा रही है अच्छी व्यवस्था, आराम से बैठकर खा पी सकेंगे। छत्तीसगढ़ में राज्य सरकार पहली बार शराब दुकानों के लिए अहाता पॉलिसी लाने जा रही है। अहाता संचालन के लिए Chhattisgarh state marketing corporation limited द्वारा टेंडर जारी किया जाएगा। अहाते को खोलने के लिए लाइसेंस की राशि निर्धारित की जाएगी। टेंडर प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद जिसे भी टेंडर मिलेगा उसे अहाता चलाने के लिए लाइसेंस दिया जाएगा। इस फैसले से राज्य सरकार को शराब के अलावा सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का राजस्व प्राप्त होने का अनुमान है। छत्तीसगढ़ के इन जिलों में पी डी एस सिस्टम का बुरा हाल, फ्री चावल पाने के लिए जान जोखिम में डाल रहे लोग। बस्तर पिछले चार दशकों से नक्सलवाद का दंश झेल रहा है। बस्तर में ऐसे भी ग्रामीण इलाके हैं जहां के सैकड़ों ग्रामीण सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत मिलने वाले पी डी एस चावल के लिए कई तकलीफों का सामना करते हैं। यहां हर महीने सरकार की राशन दुकानों से चावल पाने के लिए ग्रामीणों को न केवल तीस से चालीस किलोमीटर का सफर पैदल तय करना पड़ता है, बल्कि रास्ते में पड़ने वाले नदी नालों को भी जान जोखिम में डालकर पार करना पड़ता है। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस लगा रही दिग्गजों पर दाव, भूपेश, टी एस बैज और महंत लड़ सकते हैं चुनाव। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के लिए इस बार चुनाव नाक का सवाल है। पिछले इस चुनाव में प्रदेश में कांग्रेस की सरकार थी और उसने दो सीटें हासिल की थी। इस बार कांग्रेस विपक्ष में है और अपना जीत का आंकड़ा बढ़ाना चाहती है। कांग्रेस के लिए सबसे बड़ी चुनौती प्रदेश की बी जे पी सरकार नहीं बल्कि मोदी फैक्टर है। बी जे पी की कोशिश इस बार कांग्रेस का सूपड़ा साफ करना यानी पूरी ग्यारह सीटें जीतने की है। ऐसे में कांग्रेस सभी दिग्गजों को आगे करने जा रही है। सीजी में तेंदुओं की आबादी में बड़ी गिरावट। छत्तीसगढ़ में तेंदुओं की आबादी में रिकॉर्ड गिरावट दर्ज की गई है। केंद्रीय वन एवं पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की साल दो हज़ार बाईस की रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि प्रदेश में तेंदुओं की संख्या सात सौ बाईस है, जबकि साल दो हज़ार अठारह में छत्तीसगढ़ में तेंदुओं की संख्या आठ सौ बावन थी। इस तरह चार साल में एक सौ तीस तेंदुओं की संख्या घटी है। उनतीस फरवरी को जारी इस रिपोर्ट में ये बात सामने आई है। भारत में तेंदुओं की स्थिति नाम से ये रिपोर्ट जारी हुई है।
जिले में अब ड्रोन से रखी जाएगी हाथियों की हलचल पर नजर। छत्तीसगढ़ के सर्वाधिक हाथी प्रभावित क्षेत्र में शामिल जशपुर जिले में अब हाथियों की हलचल पर नजर रखने के लिए वन विभाग को ड्रोन का साथ मिल गया है। इसकी सहायता से वन विभाग घने जंगलों के बीच विचरण कर रहे हाथियों के दल की लोकेशन ट्रेस कर प्रभावित क्षेत्र के ग्रामीणों को सचेत कर सकेगी। ड्रोन की सहायता से आने वाले समय में जन और संपत्ति हानि को कम करने में सहायता मिले मिलने की आशा की जा रही है। बारहवीं के पास छात्रों को मिलेगा स्कॉलरशिप, ऑनलाइन करना होगा आवेदन। कॉलेज गोइंग अनुसूचित जाति जनजाति पिछड़ा वर्ग के बच्चों के लिए शैक्षणिक सत्र दो हज़ार तेईस से चौबीस के लिए स्कॉलरशिप की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। जिला प्रशासन से मिली जानकारी के अनुसार जो स्टूडेंट स्कॉलरशिप की मान्यता रखते हैं वे बारहवीं के सर्टिफिकेट के साथ विभागीय वेबसाइट पर चौदह मार्च तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आदिवासी विकास विभाग के सहायक आयुक्त ने बताया, नवीन एवं नवीनीकरण आवेदन के लिए चौदह मार्च तक तारीख निर्धारित है। गर्ल्स हॉस्टल में भीषण आग, तीन सौ बच्चियां थी मौजूद, मिले अवशेष। छत्तीसगढ़ के बीजापुर स्थित एक पोटा केबिन गर्ल्स हॉस्टल में भीषण आग लग गई। इस दौरान तीन सौ से ज्यादा बच्चियों को रेस्क्यू किया गया, जबकि एक चार साल की बच्ची की मौत हो गई। मौके से उसके अवशेष मिले हैं। घटना के बाद इलाके में अफरा तफरी का माहौल है। आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है। फिलहाल पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। एक साल के लिए बढ़ाई गई एल पी जी सिलेंडर पर तीन सौ रुपये सब्सिडी। पी एम मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट की मीटिंग हुई। मीटिंग के बाद केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने बैठक में लिए फैसलों की जानकारी देते हुए कहा, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को तीन सौ रुपये प्रति सिलेंडर की सब्सिडी दी जाती है, जबकि जिसकी अवधि इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक थी, उसे एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। यानी अब इस योजना के लाभार्थियों को इकतीस मार्च तक दो हज़ार पच्चीस तक बारह सिलेंडरों पर तीन सौ की रुपये की सब्सिडी मिलेगी। केंद्रीय कर्मचारियों की लगी लॉटरी, चार परसेंट महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी को कैबिनेट ने दी मंजूरी। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए खुशखबरी है, महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी को मंजूरी मिल गई है। केंद्रीय कैबिनेट ने महंगाई भत्ते में चार फीसदी के इजाफे को मंजूरी दे दी है। अब कर्मचारियों को पचास फीसदी महंगाई भत्ता मिलेगा। ये महंगाई भत्ता एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से लागू होगा। मार्च के अंत में सैलरी के साथ इसे क्रेडिट किया जाएगा। कुल दो महीने का एरियर भी इसमें जुड़ कर आएगा। ये लगातार चौथी बार है जब महंगाई भत्ते में चार फीसदी का इजाफा हुआ है।
ये तो थी आज की बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।